Hello friend, welcome back future computer institute. मैं ब्रिजेश आज आप लोगों के लिए लाया हूँ vlookup फंक्शन। दोस्तों नॉर्मली आप लोगों ने vlookup के बारे में बहुत सारी चीज़ें सुने होंगे, बहुत एडवांस फार्मूला है, किस तरह से यूज होता है, मोस्ट ऑफ द कंपनियाँ vlookup यूज़ करते हैं और हमेशा एक vlookup का एक अहम इम्पोर्टेंट भी रहा है कंपनियों में। सी तो आज मैं आपको बेसिक इस बेसिक के इस बिगनर में मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ vlookup के बारे में। ठीक, अभी देखिए vlookup होता क्या है और किस तरह से यूज करते वो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा रहेगा, आपको सब सुनिए और कुछ ना कुछ ज़रूर आप इससे अच्छी चीज़ें सीख सकते हो। ठीक है, vlookup क्या होता है, सपोज एक यूनिक आईडी है, यानी कि एक आपका पैन कार्ड है, पैन कार्ड नंबर एक होता है, परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि एक यूनिक एड्रेस है, एक यूनिक आईडी है। उस आईडी यानी कि आपका सीरियल नंबर इनपुट किया गया है, बाकी डिटेल आ गए, आपने क्या क्या प्रूफ दिया था, क्या जो भी है। सेम जैसे आधार कार्ड, आधार कार्ड बनाते वक्त देखिए बहुत सारे आपके डिटेल लिए गए थे, तो एक यूनिक आईडी नंबर मिला है आपको। यूनिक आईडी नंबर जैसे ही हमारे डिपार्टमेंट वाले मारते हैं, बाकी डिटेल आपका सामने हो जाएगा, जो भी आपने जो प्रूफ दिया था, जो भी आपने आइडेंटिफिकेशन के लिए दिए हुए थे। सी तो कंपनियों में क्या होता है या स्कूलों में क्या होता है, जैसे कि एक आपके सामने लाया हूँ एक स्कूल का डेटा। ठीक, यहाँ पे देखिए ये रोल नंबर, ठीक, और ये नेम हो गए, ये सब्जेक्ट हो गए हमारे, और ये उनके ग्रेड हैं। सपोज एग्जाम हुए बच्चे लोग के माता पिता आ रहे हैं और जानना चाहते हैं भाई हमारे बच्चे का कितना रोल नंबर है, सॉरी कितना मार्क्स आया है। तो जैसे कि अभी तो दस है, लेकिन कल के दस हज़ार हुए तो, तो दस हज़ार में से ढूंढेंगे नहीं ना ना भाई किधर है रोल नंबर किधर है, तो क्या करेंगे उनका रोल नंबर एंटर करेंगे, बाकी नेम सब्जेक्ट जो भी है यहाँ पे फटाक से उसका डिटेल आ जाए ताकि माता पिता उसको देख ले और सेटिस्फाई हो जाए। ठीक है, क्विक आंसर। तो कंपनियों में से हर एक प्रोडक्ट के यूनिक कोड होते हैं, कोड आईडी होते हैं, कोड आईडी के थ्रू हम उस प्रोडक्ट को ट्रैक करते हैं, क्या प्राइस है, किस एरिया में जाता है, व्हाटएवर, बहुत सारे डिटेल होते हैं। तो यानी कि एक यूनिक आईडी से आपको मल्टीपल डिटेल चाहिए रिलेवेंट, तो उसके लिए vlookup यूज होता है। V V means vertical, vertical means top to bottom यानी ऊपर से नीचे, लुकअप मीन्स देखना होता है। सी तो एक चीज़ तो आपको यूनिक आईडी पता होगा, जैसे यहाँ पे देखिए स्कूल के इस डेटा में आपको एक यूनिक आईडी पता है, रोल नंबर, यानी कि सारे स्टूडेंट का रोल नंबर आपको पता है। ठीक, यानी कि ये चीज़, ये चीज़ें हेडिंग मैंने कॉपी करके यहाँ पे रख ली हुई हैं, ये हेडिंग मैंने ताकि आपको समझने में आसानी हो, भाई ये रोल नंबर लिख रहा हूँ, ये नेम आएंगे यहाँ पे, यहाँ पे हिंदी के मार्क्स आएंगे, इधर इंग्लिश, ऐसे ये सारी चीज़ें आएंगे। और vlookup में दो तरीके से मैं बताऊँगा, एक फर्स्ट वे एक सेकेंड वे। ठीक है, फर्स्ट वे किस तरह से यूज़ करते हैं ये देखिए, दोनों फॉर्मूले इजी हैं, आपको जो जमता है आप उसे एडॉप्ट कर लीजिएगा। ठीक, सबसे पहले एक जो चीज़ पता है तो उधर तो जाइए मत, जैसे कि रोल नंबर है वो पता है तो उधर फॉर्मूले डाल के कुछ फ़ायदे नहीं है। मुझे नेम नहीं पता है, ठीक, तो नेम मैं फॉर्मूले के थ्रू निकालना चाहता हूँ, तो इक्वल टू vlookup, VLOOKUP आया, टैब मारा आपने। ये क्या बोलता है, लुकअप वैल्यू। लुकअप यानी कि लुकअप मीन्स देखना, वैल्यू मतलब क्या है। मैं बोला कि भाई ये ये वैल्यू, ठीक, ये वैल्यू मतलब मुझे देखना है, क्योंकि मुझे एक ही तो वैल्यू मालूम है, यूनिक आईडी नंबर, ठीक। ये चीज़ को मैंने सेलेक्ट किया और F4 मार के इस सेल को लॉक कर लेता हूँ। F4 lock करने का मतलब ये होता है, जैसे मैं लॉक करता हूँ, जब इस फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट करूँगा या ड्रैग करूँगा तो वो अपना ये सेल को पकड़ के रखेगा, इस सेल को छोड़ेगा नहीं, ना कि इसमें चला जाएगा उससे, क्योंकि उसमें चला जाता है तो प्रॉब्लम होता है आगे जाके फॉर्मूले में, ठीक। तो इसको मैंने लॉक कर दिया। सेम दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है, vlookup बोलता है टेबल एरिया, यानी कि भाई जो भी तुम ढूंढना चाहते हो उसका एरिया मुझे बता दो पहले। मैं बोला ले भाई इधर से है, यानी कि ये एरिया मैंने उसको दे दिया, यानी कि यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। सेम इसको भी F4 मार के आप लॉक कर लो, लॉक कर लिया, कॉमा। ये लॉक करने के बाद बोलता है कूल इंडेक्स नंबर, यानी कि कॉलम इंडेक्स नंबर। हमको क्या चाहिए दोस्तों, हमको नेम चाहिए। नेम अगर आपने हमारा बेसिक वीडियो में देखा होगा फर्स्ट और सेकंड वीडियो में, तो उधर बेसिक चीज़ों में बताया गया रो और कॉलम क्या होता है। चलिए मैं यहाँ पे भी एक बार दोहरा देता हूँ। रो आपके इस तरह से होते हैं, वन टू थ्री फोर इस तरह के जाते हैं, और column one two three four five six seven S इस तरह से होते हैं। तो देखिए ये हमारा टेबल है, यानी कि जहाँ से हमारा एरिया है तो उसके अंदर से ही हमको रो और कॉलम ढूंढना है, ना कि बाहर से, यहाँ से नहीं ढूंढना है। जहाँ से हमारा एरिया, यानी कि जितने एरिया में हम रह रहे हैं, जितने एरिया में से हमको डिटेल चाहिए उसी एरिया से हमको रो और कॉलम बनाना पड़ेगा, ठीक। तो ये नेम, तो नेम कॉलम वन टू, यानी कि टू नंबर पे है, कॉमा। अब कॉमा देने के बाद आप आता है अप्रॉक्सीमेटली मैच और एग्जैक्ट मैच। ये क्या होता है दोस्तों, अप्रॉक्सीमेटली मैच का मतलब होता है लगभग मिलता जुलता। जैसे मैंने बोला जा राम को ढूंढ, अगर राम नहीं मिला तो श्याम को लेके आएगा, क्योंकि उन्नीस बीस के फ़र्क है। अगर मैं एग्जैक्ट बोला राम तो राम, श्याम नहीं चलेगा, ठीक। तो इसके लिए कोड होता है अप्रॉक्स में पहले के लिए वन, सेकंड के लिए टू जीरो, तो मैं जीरो में प्रेस करता था, अदरवाइज आप उस पर क्लिक करके भी कर सकते हो, ठीक। और ये ब्रैकेट मैं बंद कर लिया और ये रहा एंटर, ठीक। मान लीजिए मैं कैटरीना कैफ का मैं चाहता हूँ रोल नंबर मुझे पता है, यहाँ पे नाम आना चाहिए, जैसे मैंने लिखा टेन, ये देखिए कैटरीना कैफ, उन्होंने इतने इतने फंक्शन में से, इतने डेटा में से आपका direct Katrina Kaif within the second में आप लाके आपके सामने। अब मैं चाहता हूँ उसका रोल नंबर भी आए, ठीक है। अब उनका रोल नंबर आने के लिए मुझे क्या करना, रिटर्न भी लुकअप करना होगा। एक बार और मैं समझाता हूँ, तो उसके बाद ड्रैग कर लेंगे हम लोग, equal to V lookup, lookup value ये पता है, इसको लॉक कर लीजिए सेलेक्ट करके। देन बोलता टेबल एरिया, आपको टेबल एरिया सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट किया, एफ फोर मारा, कॉमा, और कूल इंडेक्स नंबर यानी हिंदी कौन से कॉलम में है, ये रहा वन, ये रहा टू, ये रहा थ्री, क्योंकि मेरा बॉर्डर यहाँ से तो वहाँ से ही मैं काउंट करूँगा वन टू थ्री, ये रहा थ्री कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद और इंटर। ये देखिए 84 यानी हिंदी में इनके 84 है। उसी तरह से मैं सब में फार्मूला नहीं फिट करते रहूँगा, टाइम चला जाएगा, तो मैं क्या करता हूँ ड्रैग करता हूँ या कॉपी पेस्ट कर दूंगा। लेकिन क्या हो रहा है, ये सब में 84 आ रहा है। तो सिंपल सा है दोस्तों, ये अगर थ्री में है तो इधर कॉपी किया तो ये भी थ्री आया होगा, तो इसको क्या करना हो, ये इंग्लिश कौन से नंबर पे है, फोर, वन टू थ्री फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, एट, नाइन, टेन, इस तरह से। तो एफ टू, एफ टू मारोगे उस जिस जिधर फार्मूला यूज हुआ है उधर एफ टू मारोगे तो उस फार्मूले में आ जाओगे आप। उसको क्या करोगे, फोर करोगे, टैब मारा नेक्स्ट पे गया, इसको क्या करोगे कॉलम फाइव, टैब मारा नेक्स्ट पे गया, कॉलम सिक्स, टैब मारा नेक्स्ट पे गया, कॉलम सेवन, टैब मारा एफ टू मारा नेक्स्ट पे गया एट, टैब मारा नेक्स्ट पे गया नाइन, टैब मारा एफ टू मारा नेक्स्ट पे गया टेन, ठीक, ये रहा। अब मैं मान लीजिए मुझे रणबीर कपूर का जानना है, तो रणबीर कपूर का ये देखिए कितना है, ये एट नंबर है, एट रोल नंबर लिखा और इंटर मारा है, ये देखिए क्या दिखा रहा है, ये फेल दिखा रहा है एग्जैक्टली, ठीक। इस तरह से ये आंसर हमारे आ रहे हैं, ठीक है। एक इस तरह से आप एक, एक रोल नंबर से सारे डिटेल एक साथ ला सकते हो, इससे आसानी होगी। कल के हज़ार बच्चों में से एक का ढूंढना रहेगा तो सामने उसका डेटा आ जाएगा। एक दूसरा तरीका है दोस्तों vlookup यूज़ करने का, सिंपल सा, ये भी इजी है। आप देखिए सेम चीज़ें हैं यहाँ पे भी, equal to V lookup, V lookup, lookup value आपको ये पता है, इसको एफ फोर मारा, कॉमा, सॉरी एफ फोर मारा, कॉमा कर दिया, टेबल एरिया, इसका भी टेबल एरिया आपको देना पड़ेगा, ऊपर के फॉर्मूले की तरह है ये भी, कॉमा और एफ फोर मार के लॉक कर दिया, टेबल एरिया कॉमा। अब ये बोलता है column number, col index number, इसका कॉलम हमने टू दिया था क्योंकि ये वन ये टू, क्योंकि वन ऑलरेडी पता है। तो यहाँ पे देखिए सब जो जौन से कॉलम में है उसका नंबर लिख के रख दो, जैसे नेम वन टू में है, हिंदी थ्री में है, इंग्लिश फोर में है, तो सब कॉलम उसके ऊपर लिख के रखा हूँ। तो मुझे नेक्स्ट टाइम पे क्या करना होगा, ये कॉलम ही सेलेक्ट करना होगा। कॉलम सेलेक्ट किया, कॉमा जीरो और ब्रैकेट बंद, ठीक। जैसे मैंने यहाँ पे लिख देता हूँ एट रणबीर कपूर, ठीक, एट आया रणबीर कपूर। अभी देखिए बार बार उसमें क्या करना पड़ा था, ऊपर वाले फॉर्मूले में एडिट करना पड़ता था, और इस फॉर्मूले में क्या करना पड़ता है, ये देखिए मैंने ड्रैग किया लेकिन एडिट नहीं करना पड़ रहा है। ये देखिए डायरेक्ट ये कॉलम को ही सेलेक्ट कर रहा है, बार बार कॉलम नहीं चेंज करना पड़ता है पड़ रहा है। ऐसे बहुत सारे हैं vlookup के तरीके जिसमें और भी तरीके से आप ये सेम आंसर ला सकते हो। ये बेसिक वीडियो आप लोगों के लिए बनाया हूँ ताकि इसमें आप अंडरस्टैंडिंग कर लो, ठीक।
आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर हमें बताइएगा। अभी हमने VLOOKUP सीखा, नेक्स्ट हम सीखेंगे एच लुकअप। अगर आप इस excel फाइल को डाउनलोड करके इस पर प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आपको मैं बता दे रहा हूँ, आपको विजिट करना होगा future computer institute dot Weebly dot com. Then यहाँ पे आने के बाद आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आएगा Excel training file. Excel training file पे जब आप लोग क्लिक करते हो तो आपके सामने जो जो हमने excel के वीडियो बनाए उसके सारे ट्रेनिंग फाइल हमने यहाँ पे अपलोड करके रखे हुए हैं। ये देखिए, आप यहाँ पे सिंपली जो वीडियो नंबर है वीडियो नंबर डालिए, वीडियो नंबर ट्वेंटी टू है तो ट्वेंटी टू डालिए और यहाँ पे आएगा तो ऐसे डाउनलोड पे क्लिक कीजिए और डाउनलोड करके आप उस पर प्रैक्टिस कर सकते हो। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ दोस्तों, आप अपने साथ साथ अपने फ्रेंड का भी लाइफ इसमें इम्प्रूव कर सकते हो, excel के बारे में शेयर कर सकते हो। मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप लोगों तक पहुँचिए और ये शेयर कीजिए वीडियो, ताकि उनको भी कुछ बेटर नॉलेज मिले और आपके वजह से कुछ सीख सकें। ठीक है, thank you very much.